हाँ जी बच्चे, देखिए अब जो बच्चे पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं और कल आपका परसों आपका एग्जाम है, तो इस बीच में आप ऐसा क्या पढ़ें जो आप pass हो जाएंगे। तो मैं अभी भी आपको वो स्ट्रेटजी बना के दे रहा हूं। जो बच्चा अभी भी ज्वाइन करता है या फिर अभी भी पढ़ना शुरू कर रहा है, जिन्होंने कोर्स पहले ले रखा था पर पढ़ना शुरू आज से कर रहे हैं, वो बच्चे भी pass हो जाएंगे। अगर आप pass नहीं हुए, वो बच्चे जो कि आज कोर्स ले रहे हैं और ये क्वेश्चन जो मैंने बताया इतने मार्क्स का पेपर में नहीं आया, जो आज कोर्स लेंगे और जो मैंने बताया इतने मार्क्स का पेपर में क्वेश्चन नहीं आया ये, या, या फिर आप pass नहीं हुए, अपने मार्कशीट दिखा दीजिएगा, दोनों कंडीशन है, पेपर में ये नहीं आया और आप फेल हो गए और आपने कोर्स ले लिया मेरे कहने पर, मैं आपकी फीस वापस कर दूंगा। ठीक है, क्लियर है? तो ये गारंटी इस चीज की मैं दे रहा हूं। वो क्या चीज है वो समझिएगा। सबसे पहले आप मार्केट स्ट्रक्चर एंड थ्योरी आप ये करिएगा, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट मेरी वीडियो में होगा और उसमें revision of perfect competition market. तो सबसे पहले आप ये करेंगे, ये आपके पास में मैं बता देता हूं कि इसमें चैप्टर नंबर कौन सा है, टेन है। ठीक है, लेक्चर कितने लगेंगे आपके पास में, मान के चलिए टाइम आपको फोर आवर लग जाएगा। ठीक है, और इसमें एक वीडियो देखना मैंडेटरी है, जैसे रिवीजन क्लासेस ऑफ मार्केट, उसका तो टाइम आपका चार घंटे का इसमें आपका लग जाना है। Market structure and theory of perfect competition, आपको मार्क्स यहां से मिनिमम मार्क्स आपके पास में पंद्रह नंबर तो आपको देगा देगा। उसके बाद फिर आप जो है आ, एक आ, तीन घंटे अपने कुर्बान कर दीजिए चैप्टर ए नाइन पे, आप तीन घंटे अपने कुर्बान कीजिए और इसमें आपके पास में आपके पास में आ जाते हैं साढ़े सात से दस नंबर, आप दस नंबर मान के चलिए इसमें आ जाएंगे। कॉस्ट में रिलेशनशिप, और दूसरी बात है numerical on cost, numerical on cost, उसमें क्या पढ़ेंगे आप, दो चीजें, थ्योरी और न्यूमेरिकल। मैं बता देता हूं कि आपके पास में कॉस्ट में क्या क्या पढ़ेंगे आप, थ्योरी पढ़ लीजिए, जो न्यूमेरिकल समझाया है एक बार थ्योरी पढ़ लेंगे, न्यूमेरिकल ऑटोमेटिक होगा, रट्टा मारने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। तो थ्योरी और न्यूमेरिकल प्लस में लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट, ये पढ़ लीजिए आप। ये तीन चीजें आप इसमें पढ़ लीजिए, आपको दस नंबर इसमें से आपको मिल जाएंगे। ठीक है, या पंद्रह नंबर मिल जाएगा आपको। इसमें क्या पढ़ेंगे आप चैप्टर नंबर टेन में, चैप्टर नंबर टेन में आप शटडाउन पॉइंट पढ़ लेना, लॉन्ग रन इक्विलिब्रियम पढ़ लेना, लॉन्ग रन सप्लाई कर्व पढ़ लेना आप। तो वो मार्केट उसमें दिया हुआ है, जो मैंने दिया दे वीडियो था ना, उसमें सब कुछ है, ये जो जो इंपॉर्टेंट है ये पढ़ लेना। उसके बाद फिर आपके पास में इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल, आप फिर सातवें पर आ जाओ, चैप्टर नंबर सात पे, इस पे आपको एक घंटा जाएगा और इसमें आपके छह नंबर तो आएंगे आएंगे। इसमें ये दो चीज पढ़नी है आपको, economics of scale and diseconomics of scale, ये चीजें आप इसमें से कवर कर लेना। इसके बाद आप तो यहाँ पे सातवें में आपको छह नंबर मिल गए। और उसके बाद फिर आपके पास है production function economic scale, utility, indifference curve, consumer theory, demand and supply, elasticity of demand supply. आप इसमें application of demand and supply में आप जो है फोर्थ चैप्टर में आप price ceiling and price floor ये टॉपिक पकड़ लेंगे तो आपके यहाँ से दस नंबर की पॉसिबिलिटीज बन जाती है। उसके बाद प्रॉब्लम ऑफ स्केरसिटी में पहला question, first question chapter one में से, इसमें से आप फर्स्ट क्वेश्चन आप कर लीजिए। ये आपके पास में आपका टाइम, चौथा चैप्टर आपका टाइम कितना लेगा, ये आपका दो घंटे का टाइम लेगा, दस नंबर देगा। और इसमें पहला क्वेश्चन कर लेंगे आप तो ये आपको एक घंटे में ही कवर करवा देगा, जो कि आपको साढ़े सात नंबर देगा। क्लियर है? तो नंबर आपके बन जाते हैं पंद्रह, दस, पच्चीस और छह इकतीस, इकतीस और सात अड़तीस और अड़तालीस, आपके forty eight and half marks आपके बन जाते हैं। क्लियर है बच्चे? तो ये आपके मार्क्स इसमें कुछ ऊपर नीचे हो भी गया तब भी आप pass हो जाएंगे। और आपके पास टाइम ड्यूरेशन कितना कंज्यूम होगा वो भी समझ लीजिए आप। टाइम ड्यूरेशन आपके पास में चार तीन सात घंटे यहां पर लग गए आपके पास में, और आपके पास में यहां पर एक आठ घंटे लग गए और दो दस और एक ग्यारह घंटे, आप मान के चलिए पंद्रह घंटे आपके पास में लगे, फिफ्टीन आवर। और फिफ्टीन आवर में आप इसको मैं बड़े स्लोली पढ़ाया तो मैंने आप टू एक्स की स्पीड से दे सकते हो, तो मतलब कि सात घंटे, सात घंटे में आप साढ़े अड़तालीस नंबर ला सकते हैं। तो सिर्फ सात घंटे में आप अपना जो है अड़तालीस घंटे कैसे, सात घंटे की वीडियो से अड़तालीस मार्क्स आप कैसे लेकर आएंगे वो study plan बताया है। तो आप में से, और आपको इतने बेहतरीन तरीके समझाया है कि आप सिर्फ वीडियो देख लेंगे, थ्योरी आप खुद आंसर खुद बना देंगे बढ़िया सा। नहीं तो मैंने आंसर के लिए पीडीएफ भी कंटेंट में डाला हुआ है, पढ़ाया है प्लस उसकी पीडीएफ भी कंटेंट में डाला हुआ है। तो लास्ट मोमेंट पे सभी बच्चों को मैं ये कह रहा हूं, ध्यान से सुन लीजिएगा, सात घंटे अगर अभी तक कुछ नहीं पढ़ा तो बस ये सात घंटे आप पढ़ लो, आपके फोर्टी एंड हाफ मार्क्स आ जाएंगे, गारंटी है। अगर ये नहीं आया और आप फेल हो गए इसकी वजह से तो आपकी फीस मैं रिफंड कर दूंगा। तो वीडियो के अंदर कंटेंट दिया हुआ है, उस वीडियो में मैंने अभी आपको इसमें बता दिया है कि इसके अंदर आपने क्या-क्या चीजें पढ़नी है वीडियो के अंदर। क्लियर है? तो फिर आप इस चीज पे फोकस कर लीजिए। जो बच्चे अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े अब वो इस चीज पे फोकस करेंगे। Thank you ji, thank you so much. और कोई रिलेटेड क्वारी और डाउट आपके पास में आते हैं तो प्लीज आप मुझे अब फोन करेंगे, मैं आपके आपके डाउट्स को प्रायोरिटी पर लेता हूं। बट सिलेबस से रिलेटेड डाउट्स होंगे, आउट ऑफ बॉक्स जाओगे तो उसका कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा आपको। Thank you ji, thank you so much.